आज मैं आपको ऐसी तीन से चार कार बताने वाला हूं जो कि अभी अभी लॉन्च हुई हैं या फिर लॉन्च होने वाली हैं, और अगर आप दिवाली के टाइम पर या फिर फेस्टिव सीजन में कार लेने की सोच रहे हैं तो उन Cars को कंसिडर कर सकते हैं। सो हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का DV car and bike की एक और नई वीडियो में। मेरा नाम है स्वप्न। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं इस वीडियो को। तो पांच से सात लाख के बीच में जिस कार को आप सबसे पहले कंसिडर कर सकते हैं वो है tata punch. Tata punch एक माइक्रो एस यू वी है, वो जल्द ही लॉन्च होने वाली है इंडिया में। एंड उस कार में एक्सपेक्टेड है कि आपको वन पॉइंट टू लीटर का पेट्रोल इंजन देखने को मिलेगा, जिसमें आपको छियासी बी एच पी की पावर मिल जाएगी, साथ ही एक सौ तेरह एन एम की टॉर्क जनरेट करेगा। अगर इन केस इसमें एल्ट्रोज वाला जो टर्बो पेट्रोल इंजन है वो आ जाता है तो इसमें आपकी थोड़ी सी जो पावर्स है वो बढ़ जाएंगी। इसमें आपको एक सौ दस पी एस की पावर मिल जाएगी, साथ ही ये एक सौ चालीस एन एम की टॉर्क जनरेट करेगा। इन केस आपका जो बजट है वो साढ़े पांच से लेकर साढ़े सात लाख के बीच में, तो tata punch आपके लिए एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन हो सकता है, क्योंकि एक तो ये न्यू है सेगमेंट में, साथ ही इसमें आपको अच्छी खासी रिजिडनेस देखने को मिल जाएगी, अच्छी खासी बिल्ड क्वालिटी देखने को मिल जाएगी। सो, आप इसको कंसिडर कर सकते हैं। ना बात करते हैं हम हमारी दूसरी कार की। दूसरी कार को आप कंसिडर कर सकते हैं अगर आप अपने लिए एक फाइव सीटर देख रहे हैं अच्छी, या फिर आप अपने लिए सेवन सीटर देख रहे हैं तो भी। मैं बात कर रहा हूं X U V seven double O. X U V seven double O Diwali के आसपास आपको देखने को मिल जाएगी, आप उसको बुक भी कर सकते हो, उसकी टेस्ट ड्राइव वगैरह सब कर पाएंगे। अगर मैं इसके मैनुअल ट्रांसमिशन, ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन सब कुछ अलग करके बोलूं तो टोटल आपको थर्टी फोर ऑप्शन होंगे सेलेक्ट करने के लिए। बट इस चीज को मैं थोड़ा सा आपके लिए ईजी कर देता हूं। तो हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले इसके वेरिएंट से। तो आपको इसमें चार वेरिएंट देखने को मिलेंगे, M X, A X three, A X five and A X seven. ना सबसे पहले अगर मैं बात करूं जो इसका एम एक्स का डीजल वेरिएंट है फाइव सीटर वाला, उसमें आपको ऑटोमेटिक का ऑप्शन नहीं मिलेगा, उसमें आपको सिर्फ मैनुअल ट्रांसमिशन है वही देखने को मिलेगा। ए एक्स थ्री के पेट्रोल वेरिएंट में सेवन सीटिंग ऑप्शंस के साथ अगर आप जाते हैं तो आपको ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन नहीं मिलेगा, आपको मैनुअल ट्रांसमिशन ही मिलेगा। बट यस, अगर आप ए एक्स थ्री के डीजल वेरिएंट के साथ जाते हैं तो आपको सारी चीजें मिल जाएंगी। सेम अगर आप ए एक्स फाइव के साथ पेट्रोल वेरिएंट में जाते हैं तो वहां पे भी आपको सेवन सीटर के साथ ए एम टी नहीं मिलेगा, सिर्फ आपको मैनुअल ट्रांसमिशन ही मिलेगा। लेकिन अगर आप डीजल के साथ जाते हैं तो आपको सेवन सीटिंग में भी ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन देखने को मिल जाएगा। साथ ही जो ए एक्स सेवन का डीजल वेरिएंट रहेगा उसमें आपको ऑल व्हील ड्राइव का ऑप्शन भी देखने को मिल जाएगा। ज्यादा बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए आपको एक पिक्चर दिख रही होगी, आप उसमें से पढ़ सकते हैं कि एग्जैक्टली किस वेरिएंट में आपको क्या मिलेगा। बात करें X U V seven double O की तो इसमें आपको काफी ज्यादा खतरनाक फीचर्स मिलने वाले हैं। लाइक आपको इसमें सेफ्टी से रिलेटेड बहुत अच्छे फीचर्स मिल जाएंगे, आपको इसमें लग्जरी बहुत अच्छी मिल जाएगी, पैनोरामिक सनरूफ बहुत अच्छा मिल जाएगा, और डिजाइन के तो बहुत ही ज्यादा लोग दीवाने हो गए हैं जब से कार लॉन्च हुई है। तो इनकेस अगर आपका जो बजट है वो बारह लाख के आसपास से स्टार्ट होता है और वो जाता है बीस से पच्चीस लाख के आसपास, तो इन प्राइस के बीच में अगर आप कोई भी कार लेने की सोच रहे हैं तो आपके पास ऑप्शन है। आप चाहते हैं तो फाइव सीटर पे भी जा सकते हैं, आप सेवन सीटर पे भी जा सकते हैं। काफी ज्यादा वाइड कर दिया है इसके वेरिएंट्स को कि हर सेगमेंट में आप इस कार्स को खड़ा कर सकते हैं, ये हर सेगमेंट की कार के साथ टक्कर ले सकती है। ना बात करें अगर थर्ड कार की तो थर्ड कार है हैचबैक सेगमेंट की। Now hatchback की बात करें तो ये है Hyundai i twenty N line.
Now Hyundai i twenty N line में आपको पावर तो इतनी कुछ ज़्यादा खास नहीं मिलने वाली, लेकिन जो लुक्स है और जो इंटीरियर है वो आपको काफ़ी ज़्यादा प्यारा मिलने वाला है, क्योंकि इसके जो लुक्स है वो टोटली बदल दिए गए हैं एंड जो इसमें आपको इंटीरियर मिल रहा है वो भी काफ़ी ज़्यादा स्पोर्टी फील कराएगा। बट इसमें जो आपको एग्जॉस्ट मिलेगा उससे जो आपको फील आने वाली है, लाइक स्पोर्टी फील आ जाएगी, क्योंकि जो इसका एग्जॉस्ट है वो काफ़ी ज़्यादा लाउड है एज पर अगर हम उसे कंपेयर करें जो और आई ट्वेंटी आती हैं पहले से और वेरिएंट्स आते हैं उससे। तो इन केस अगर आपको Hyundai i twenty काफ़ी ज़्यादा पसंद है, Hyundai की सर्विसिंग पसंद है, उसका नेटवर्क पसंद है, तो आप Hyundai i twenty N line की तरफ भी जा सकते हैं, क्योंकि एक नई कार है मार्केट में और काफ़ी ज़्यादा स्पोर्टी लुक्स के साथ आपको देखने में मिल जाएगी। इसी के साथ साथ अब बात करते हैं हम अपनी नेक्स्ट कार की, जो कि होने वाली है एक mid size S U V. And मैं आपको ये बात बोल सकता हूँ कि जब ये कार आएगी तो अपने सेगमेंट में जो कि मिड साइज एस यू वी वाला, जैसे सेल्टोस या फिर हम बोले X U V three double O या फिर हम बात करें Hyundai Creta, जितनी भी ये कार्स हैं उनको काफ़ी ज़्यादा अच्छी टक्कर देने वाली है। Now performance की बात करूं तो उसमें मैं ये नहीं कह सकता कि हाँ परफॉर्मेंस में काफ़ी ज़्यादा फर्क पड़ेगा, बट यस अगर आप फीचर्स और सेफ्टी की बात करें तो ये कार फीचर्स में तो किसी से नहीं हारने वाली है। यहाँ तक कि जो X U V seven double O में फीचर्स आते हैं ये एक कदम उससे भी आगे है। मैं बात कर रहा हूँ recently launch M G Astor के बारे में। M G astor में आपको सत्ताईस से भी ज्यादा सेफ्टी फीचर्स मिलते हैं, जैसे उसमें आपको हिल डिसेंट कंट्रोल मिल जाता है, उसमें आपको ई एस पी देखने को मिल जाता है, उसमें आपको ट्रैक्शन कंट्रोल मिल जाता है, ऐसे बहुत सारे हैं। साथ ही साथ उसमें आपको एडेस सिस्टम मिलता है जो कि X U V seven double O में भी है, बट एस्टर में आपको एडेस लेवल टू देखने को मिलता है जो कि एक कदम आगे है। ना इसमें आपको लेन कीप असिस्ट मिल जाएगा, लेकिन इन केस अगर आप अपनी लेन में जा रहे हैं, एक एक्सप्रेस वे हाईवे पे चल रहे हैं आप और वहाँ पे आप अपनी लेन में चल रहे हैं एंड आप बिना इंडिकेटर दिए दूसरी लेन में जाते हैं, तो जो इसका सिस्टम है आपको वो रेजिस्ट करेगा, रोकेगा। एंड साथ ही इमरजेंसी सिचुएशन में इन केस आपको एकदम से ब्रेक मारने होते हैं तो इसका जो सिस्टम है वो भी इमरजेंसी ब्रेक मारेगा वहां पे। और काफी ऐसे इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग फीचर्स हैं MG astor में। अगर आपको वो वीडियो देखनी है तो मैंने रिसेंटली अपलोड करी है, आप जाके चेक कर सकते हैं। नाउ बात कर लेते हैं इसके प्राइस की कि इसका क्या प्राइस रहेगा। तो ये भी फिलहाल लॉन्च हुई है और एमजी ने कोई भी प्राइस रिवील नहीं करा है, बट जो एक्सपेक्टेड प्राइस है वो वही रहेगा टेन लाख से सेवनटीन लाख एज जो होंडा कुशाक या फिर हम बोले फॉक्सवैगन टिगॉन, ये सारी जो कार्स हैं उनके सेगमेंट में आने वाली है। तो इसका प्राइस हम कहीं ना कहीं एक्सपेक्ट कर सकते हैं दस लाख से लेकर सत्रह लाख तक, और आपको जो नेक्स्ट वीकेंड है तब से ये देखने को मिल जाएगी एमजी के शोरूम्स में। इन केस आप लोग सोच रहे हो कि इस दिवाली या फिर इस फेस्टिव सीजन कोई इलेक्ट्रिक व्हीकल अपने घर लेकर आते हैं जिसमें हमें प्राइस भी थोड़ा ठीक ठाक सा मिल जाए एंड बिल्ड क्वालिटी भी अच्छी मिल जाए, तो मैं आपको बता दूं, टाटा ने tigor E V लॉन्च कर दिया, आपको पता ही होगा, और ये कार काफी ज्यादा अच्छी है। हालांकि रेंज की बात करें तो थोड़ी सी मुझे कम लगी है क्योंकि कार्स के अकॉर्डिंग हमें थोड़ी सी ज्यादा मिलनी चाहिए, but as per the current situation three hundred plus काफी ज्यादा अच्छी रेंज होती है। तो यहाँ पर टाटा बोल रहा है कि थ्री हंड्रेड सिक्स इसकी रेंज है, बट टू हंड्रेड फिफ्टी तक आपको इसकी जो एवरेज रेंज है वो देखने को मिल जाएगी, और ये डिपेंड करता है कि हम कैसे ड्राइव करते हैं। बट अगर मैं बात करूँ इसके प्राइस की तो इसका प्राइस काफी ज्यादा अच्छे रहने वाले हैं, क्योंकि जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स होते हैं उनके प्राइस हमेशा से ज्यादा रहे हैं, बट जब से टाटा ने ईवी व्हीकल्स निकालने स्टार्ट करे हैं वो अच्छे खासे ऑप्शंस दे देते हैं अपने कस्टमर को। तो अगर इसके प्राइस की बात करूँ तो जो इसका सबसे लोअर वेरिएंट है वो आपको eleven lakh ninety nine thousand में मिल जाएगा, और जो सबसे टॉप ट्रिम है वो आपको थर्टीन लाख फोर्टीन थाउजेंड में मिल जाएगा। तो आपको अच्छा खासा प्राइस देखने को मिल जाएगा। वहीं पर बात करूँ अगर मैं इसकी पावर की तो इसमें आपको seventy four B H P की पावर मिल जाएगी, साथ ही one hundred seventy N M की टॉर्क जनरेट करेगा। और अगर मैं बात करूँ इसकी बैटरी की तो इसमें आपको छब्बीस किलोवाट की बैटरी देखने को मिल जाती है। तो इनकेस अगर आप बारह से चौदह लाख के अंदर कोई ईवी व्हीकल देख रहे हैं तो आप tigor E V के साथ जा सकते हैं। सो, ये वीडियो थी इन पांच Cars के बारे में। इनकेस अगर आप दिवाली या फेस्टिव सीजन में कार लेने की सोच रहे हो, आपका जो सेगमेंट है वो मेरे बताए हुए सेगमेंट से मैच करता है, तो आप इन Cars को अपनी लिस्ट में लिख सकते हो और इनकी जाके टेस्ट ड्राइव वगैरह ले सकते हो। तो इस वीडियो में इतना ही। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई हो। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए। ऑटोमोबाइल से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इस वीडियो में इतना ही, जल्दी मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ।